Hi guys, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे computer topic wise MCQs. आज का हमारा टॉपिक है email and internet. Email और internet से रिलेटेड हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। सिर्फ एग्ज़ाम प्रॉस्पेक्टिव से ही नहीं, अगर आप कहीं पे भी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो इस टॉपिक में आपकी अच्छी कमांड होना चाहिए, क्योंकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की आप बात करेंगे तो वहाँ पे email और internet का इस्तेमाल होता है, तो इसके बारे में आपको नॉलेज पहले से होनी चाहिए। तो विदाउट डिले आज का वीडियो शुरू करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक कौन सा होना चाहिए कमेंट में लिख के बताइएगा। पहला क्वेश्चन देखिए, email stands for, email की फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पे दिया गया है ए, बी, सी और डी। करेक्ट आंसर होगा C, electronic mail. Which of the following mode we use to deliver email? Email deliver करने के लिए हम निम्नलिखित में से किस मोड का उपयोग करते हैं, यानी कि किस मीडियम का इस्तेमाल करते हैं? तो यहाँ पे दिया गया है postal, courier, computer, fax. Right answer क्या होगा? सी, computer. Email deliver करने के लिए हम computer का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे दिया गया है पोस्टल, कुरियर और फैक्स। इंफॉर्मेशन को पेपर के फॉर्म में डिलीवर करने का मीडियम है, जबकि email नेचर में इलेक्ट्रॉनिक होता है और computer द्वारा डिलीवर किया जाता है। Who is the father of internet? Internet का जनक किसे कहा जाता है? करेक्ट आंसर है सी, विंट सेफ को। Define the term internet. Internet शब्द को डिफाइन करना है। अगर आपसे कहा जाए कि internet क्या है, शॉर्ट में बताओ, तो आप क्या आंसर देंगे? यहाँ पे दिया गया है A, a single network. Internet क्या है? एक सिंगल नेटवर्क को कहते हैं। B, a vast collection of different networks. अलग अलग नेटवर्क के एक बड़े कलेक्शन को internet कहते हैं। C, interconnection of local area networks. D, none of these. तो राइट आंसर क्या होगा? B, a vast collection of different networks. विभिन्न नेटवर्कों का एक बड़े कलेक्शन को internet कहते हैं, ये आपको याद रखना है।
Internet is also referred to as, internet को और किस नाम से जाना जाता है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर है B, net. Who supported the early development of the internet? Internet के प्रारंभिक विकास का समर्थन किसने किया, यानी कि जो भी अर्ली डेवलपमेंट हुआ internet का उसे सपोर्ट किसके द्वारा किया गया? तो आंसर होगा ए, अर्पानेट। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है what is the full form of ARPANET, ARPANET की फुल फॉर्म क्या होती है। तो दिया गया है ए, बी, सी और डी। आप सभी को रीड करेंगे, वीडियो पॉज करके हम आपको डायरेक्ट राइट आंसर बताते हैं ताकि आपका टाइम सेव हो। D, advanced research project agency network, full form है अर्पानेट की। What is the full form of Gmail? Gmail का फुल फॉर्म क्या है? तो आंसर होगा B, Google mail. What is the email attachment size limit in Gmail? Gmail में email अटैचमेंट साइज की लिमिट क्या है? तो यहाँ पे दिया गया है ten M B, fifteen M B, twenty five M B, forty M B. Correct answer क्या होगा? सी, twenty five M B Gmail में email अटैचमेंट का साइज लिमिट होता है। What is the medium for sharing data between two computers? दो computer के बीच डेटा शेयर करने का माध्यम क्या है, मीडियम क्या है? तो आंसर होगा A, network. CC stands for, आपने email में देखा होगा कई सारे टर्म इस्तेमाल किए जाते हैं, CC, BCC, to, from, subject etcetera. तो इन सभी का मीनिंग क्या है आगे हम देखेंगे। अभी फिलहाल आपको बताना है कि cc का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आंसर है B, carbon copy. What is the full form of BCC? Right answer है C, blind carbon copy. What is the full form of DNS? DNS की फुल फॉर्म क्या होती है? Domain name system. Correct answer होगा B. Junk email is also called, junk email को और क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा A, spam.
Emails from senders on your blacklist always go to the dash folders. आपकी ब्लैकलिस्ट में इंक्लूडेड सेंडर के email हमेशा किस फोल्डर में जाते हैं? सपोज आपने किसी सेंडर को ब्लैकलिस्ट में ऐड कर दिया है और वो आपको फिर भी email कर रहा है, तो उसका email किस फोल्डर में जाके सेव होता है आपको ये बताना है। तो यहाँ पे फोल्डर के नेम दिए गए हैं ट्रैश, ड्राफ्ट, इनबॉक्स, स्पैम। तो आंसर क्या होगा? डी, स्पैम। इसी को जंक email भी कहते हैं। W W W stands for, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। आंसर होगा D, world wide web. Which device is used to connect the computer to the internet? Computer को internet से कनेक्ट करने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे डिवाइस के नेम है modem, cable, port, bus card. Answer होगा ए, मॉडम का इस्तेमाल किया जाता है computer को internet से कनेक्ट करने के लिए। Dash refers to the design of websites that are displayed on the internet. Internet पर डिस्प्ले होने वाले वेबसाइट के डिज़ाइन को कौन रेफर करता है? तो राइट आंसर है A, web design. Web design refer करता है internet पर डिस्प्ले होने वाली वेबसाइट्स के डिज़ाइन को, याद रखिएगा। What do you mean by web beacon? Web beacon का मीनिंग क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं? A, it is a junk email, ये एक जंक मेल है। बी कहता है it is a default display in the mail pane, ये मेल पेन में एक डिफ़ॉल्ट डिस्प्ले है। C, it is spam mail that can be avoided by the user. Web beacon क्या है? एक स्पैम मेल है जिससे यूज़र बच सकता है अगर इसे अवॉइड करे तो। डी कहता है it is a transparent graphic image that is placed on the website और इन email. ये एक ट्रांसपेरेंट ग्राफिक इमेज है जिसे वेबसाइट या email पर रखा जाता है। तो अब बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा?
D, it is a transparent graphic image that is placed on the website और इन email. Question number 20 पे आते हैं, what is the full form of URL? Option आपके सामने है, राइट आंसर क्या होगा? D, uniform resource locator. Dash allows user to send a file with email. User को इनमें से कौन अलाउ करता है फाइल को सेंड करने के लिए email के साथ? दिया गया है ड्राफ्ट, मैसेंजर, सेंट, अटैचमेंट्स। तो आंसर क्या होगा? D, attachments. नेम का एक ऑप्शन email में दिया गया है जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी फाइल को अटैच करके यानी कि ऐड करके सेंड कर सकते हैं। To send email we use dash. Email को सेंड करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? एम एस एक्सेल का, आउटलुक एक्सप्लोरर का, एच टी एम एल का, नेटस्केप नेविगेटर का। तो आंसर होगा बी, आउटलुक एक्सप्लोरर का। फॉर ईमेल्स, ईमेल्स के लिए इनमें से कौन सी चीज़ की नीड पड़ती है? A, internet is used, email के लिए internet का इस्तेमाल किया जाता है। B, web is used, C, H T T P is used, D, none of the above. Correct answer क्या होगा? A, internet is used. What is the term used for unsolicited email? Unsolicited email के लिए कौन सा टर्म इस्तेमाल किया जाता है? आंसर है D, spam. What is the storage area for email messages called? Email messages के स्टोरेज एरिया को क्या कहते हैं? Folder, directory, mail box, hard disk. Answer क्या होगा? C, mail box. Mail box में जितने भी email आपको रिसीव होते हैं वो सभी स्टोर होते हैं। Dash option helps you to save an unfinished email without sending it. इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको अनफिनिश्ड email यानी कि अधूरे email को सेंड किए बिना स्टोर करने में हेल्प करता है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है save as draft, inbox, sent items, trash. Answer होगा ए, सेव एज ड्राफ्ट। ये एक ऐसा ऑप्शन होता है email में जहाँ पे आप उस email को सेव करके रख सकते हैं जिसे आपने अभी कंप्लीट नहीं किया है या फिर आपने किसी को सेंड नहीं किया है। While sending an email, the line describes the contents of the message dash. Email भेजते समय जो लाइन मैसेज के कंटेंट को डिस्क्राइब करती है उसे क्या कहते हैं? Subject, to, contents, CC. Answer होगा ए, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट एक ऐसी लाइन होती है email में जिसे अगर आप रीड कर लेते हैं तो आपको email के पूरे कंटेंट के बारे में ओवरऑल आइडिया हो जाता है। सपोज आप अपने कॉलेज से 15 डेज का लीव लेते हैं तो सब्जेक्ट में क्या लिखेंगे? Email for leave due to जो भी आपका रीज़न है। तो जो भी आपका रिसीवर होगा, यानी कि आपने जिसे email सेंड किया है, वो सब्जेक्ट को पढ़ते के साथ पूरे कंटेंट के बारे में आइडिया लगा लेता है। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है email में। If you want to send the same email to more than one person, you can type multiple email addresses separated by. यदि आप एक ही email को एक से अधिक लोगों को भेजना चाहते हैं तो आप email एड्रेसेस को किसके माध्यम से सेपरेट करेंगे? यानी कि आप अगर एक ही email को 10 लोगों को भेजना चाहते हैं तो उन 10 लोगों के email को आपको टाइप करना होगा, लेकिन आप एक साथ नहीं कर सकते हैं। इनमें से किसके द्वारा आप सेपरेट कर करके लिखेंगे? तो आंसर होगा बी, कॉमा। एक का email एड्रेस लिखने के बाद आप कॉमा लगाएंगे, फिर दूसरे का टाइप करेंगे। तो इसके माध्यम से आप एक ही email को कई लोगों को सेंड कर सकते हैं कॉमा से सेपरेट करके। Which of the following software transfers electronic messages from one computer to another in email system? निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर email सिस्टम में इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस को एक computer से दूसरे computer में ट्रांसफ़र करता है? दिया गया है ए, बी, सी और डी।
आंसर होगा B, mail transfer agent. MTA और मेल ट्रांसफ़र एजेंट प्रोग्राम है जो रिस्पॉन्सिबल होता है for receiving incoming emails and delivering the message to individual users. What do you mean by DNS? DNS से आप क्या समझते हैं ये आपको बताना है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है ये हमने देखा है, डोमेन नेम सिस्टम। तो अब आप बताएंगे कि डोमेन नेम सिस्टम से आप क्या समझते हैं। दिया गया है ए, बी, सी और डी। आंसर क्या होगा? B, translates domain names to IP addresses. Domain name system क्या करता है? डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में ट्रांसलेट करता है। A protocols used for fetching email from a mailbox is POP1. Mailbox से email फेच करने के लिए यानी कि लाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला प्रोटोकॉल POP1 है। ट्रू और फॉल्स? क्या लगता है आपको, ये स्टेटमेंट सही है या फॉल्स है? तो आंसर क्या होगा? ए ट्रू है। यहाँ पे आप देख सकते हैं POP की फुल फॉर्म होती है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। POP1 design किया गया है for receiving incoming emails. Incoming emails को रिसीव करने के लिए POP1 को डिज़ाइन किया गया। POP1 पहला वर्जन है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल का। POP3 अलाउ करता है आपको to download email messages on your local computer and read them even when you are offline. POP3 का इस्तेमाल हम करते हैं email मैसेजेस को डाउनलोड करने के लिए आपके लोकल computer में, और आप उसे रीड कर सकते हैं जब आप ऑफलाइन होते हैं तब भी। Deleted emails are stored in. अब आपको बताना है कि अगर आप अपने किसी भी email को डिलीट कर देते हैं तो वो कहाँ जाके स्टोर हो जाता है। जैसे हम अगर computer से किसी भी फाइल को, फोल्डर को, इमेज को डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में सेव हो जाता है। इसी तरीके से अगर आप किसी email को डिलीट कर देते हैं तो वो कहाँ पे स्टोर होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे फोल्डर्स के नेम दिए गए हैं, यानी कि जो भी आपका email होता है वो आता भी किसी फोल्डर में है। सेंड करते हैं तो सेंड फोल्डर में चला जाता है, तो डिलीट करते हैं तो किस फोल्डर में जाता है ये आपको बताना है। तो दिया गया है ड्राफ्ट, ट्रैश, inbox, sent mail. तो आंसर क्या होगा? बी, ट्रैश फोल्डर में जाके आपका डिलीटेड email सेव हो जाता है। ड्राफ्ट फोल्डर में वो email सेव होता है जो आपने अभी कंप्लीटली नहीं लिखा है। इनबॉक्स में जो भी email आप रिसीव करते हैं वो सेव होता है। सेंट मेल में कौन सा email होता है जिसे आप सेंड कर देते हैं। Which of the following statements is incorrect with respect to writing emails? Email लिखने के रिस्पेक्ट में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? A, we can not add more than one address in the to field, यानी कि हम टू फील्ड जो होता है उसमें एक से अधिक email एड्रेस को ऐड नहीं कर सकते। B, we can leave the B C C field blank. C, we can leave the C C field blank. D कहता है the to and C C fields are often used interchangeably, यानी कि एक दूसरे के स्थान पे हम टू और सी सी फील्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब बताइए कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, यानी कि गलत है। तो आंसर क्या होगा? A, we can not add more than one address in the to field, हम एक से अधिक एड्रेस को टू फील्ड में ऐड नहीं कर सकते। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Which of the following is mandatory for sending an email? Email भेजने के लिए निम्नलिखित में से क्या अनिवार्य है, यानी कि मैंडेटरी है? Body, sender mail ID, attachment, subject. Answer है बी, सेंडर मेल आईडी। ये मैंडेटरी है। इसके अलावा आपके email में चाहे कुछ हो या ना हो, आप मेल सेंड कर सकते हैं। सेंडर मेल आईडी जो होता है ये email भेजने के लिए मैंडेटरी होता है, ये हमने देख लिया। बॉडी का क्या काम है? बॉडी जो होता है ये एक्चुअल में आपका कंटेंट होता है, जिस चीज़ के बारे में आप email लिख रहे हैं, लेकिन आप इसे भी खाली रख के email भेज सकते हैं। अटैचमेंट, जो भी आप फाइल वगैरह अटैच करके भेजते हैं उसे कहते हैं अटैचमेंट, लेकिन इसके बिना भी email भेजा जा सकता है। सब्जेक्ट जो होता है मे email के हेडलाइन को डिस्क्राइब करता है, मेन हेडलाइन को सब्जेक्ट कहते हैं, लेकिन इसके बगैर भी email भेजा जा सकता है, लेकिन सेंडर मेल आईडी के बिना email नहीं भेजा जा सकता, इसीलिए मैंडेटरी में आता है, आप याद रखिएगा।
Which of the following icon is used to add an attachment to an email? हमने देखा कि email में अटैचमेंट को ऐड करने के लिए हम अटैचमेंट में जाके करते हैं, लेकिन आपको बताना है कि अटैचमेंट जो होता है वो उसका आइकन कैसा होता है, किस तरीके का दिखाई देता है। तो यहाँ पे दिया गया है stationery icon, paper clip icon, GIF icon, emoji icon. तो आंसर होगा बी, पेपर क्लिप आइकन होता है, यानी कि पेपर क्लिप जिस तरीके का दिखाई देता है उसी तरीके का अटैचमेंट का आइकन भी दिखाई देता है, इसीलिए इसे पेपर क्लिप आइकन कहा जाता है। Which of the following protocols is used to receive email? Email को रिसीव करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है? दिया गया है S M T P, H T T P, F T P, P O P three. Answer क्या होगा? D, P O P three. Post office protocol three का इस्तेमाल हम करते हैं email को रिसीव करने के लिए। सभी का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी देख लेते हैं, क्योंकि फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। तो एस एम टी पी की फुल फॉर्म होती है simple mail transfer protocol, H T T P hyper text transfer protocol, F T P file transfer protocol, P O P three post office protocol version three आप कह सकते हैं। What is included in email address? एक email एड्रेस में क्या इंक्लूड है, क्या इंक्लूड होता है, आपको ये बताना है। A, domain name followed by user name, domain name के बाद यूज़र का नेम आता है। B, users name followed by domain name, user का नाम और उसके बाद डोमेन नेम आता है। सी कहता है users name followed by postal address, यानी कि यूज़र का नाम और उसके बाद आप पोस्टल एड्रेस लिखते हैं। डी कहता है users name followed by street address, यानी कि यूज़र का नाम और उसके बाद आप स्ट्रीट एड्रेस यानी कि सड़क का पता लिखते हैं। तो अब बताइए कि राइट आंसर क्या होगा? B, users name followed by domain name, यानी कि सबसे पहले हम यूज़र का नेम लिखते हैं, फिर डोमेन नेम लिखते हैं, दोनों के बीच में एज द रेट का सिंबल होता है। तो इसे आप याद रखिएगा। यही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि हर email एड्रेस के दो मेन पार्ट्स होते हैं, एक यूज़र नेम और डोमेन नेम। यूज़र नेम पहले आता है, उसके बाद हम एट सिंबल का इस्तेमाल करते हैं, फिर आता है डोमेन नेम।
An email address consist of dash parts. देखिए पिछला क्वेश्चन जो हमने देखा उसी क्वेश्चन को एग्जाम में आपसे इस तरीके से भी पूछ सकता है कि एक email एड्रेस में कितने पार्ट्स होते हैं। तो हमने क्या पढ़ा कि किसी भी email में मेन पार्ट्स की बात करें तो सिर्फ दो होते हैं, तो राइट आंसर होगा ए, टू पार्ट्स होते हैं। कौन-कौन से होते हैं तो ये हमने देखा यूज़र नेम होता है और डोमेन नेम होता है। यूज़र नेम और डोमेन नेम को किसके द्वारा सेपरेट किया जाता है, तो इसका सेपरेशन होता है एट सिंबल के द्वारा। Which of the following is or are the parts of an email address? निम्नलिखित में से कौन सा email एड्रेस का पार्ट्स है? एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ये आपको क्वेश्चन में ही पता चल रहा है। तो राइट आंसर क्या होगा? A user name, B at, C host server name, D all of these. D all of these, ये सभी एक email एड्रेस के पार्ट्स हैं। A block of text automatically added to the end of an outgoing email is called. किसी आउटगोइंग email के एंड में ऑटोमेटिक रूप से ऐड किए गए टेक्स्ट के ब्लॉक को क्या कहा जाता है? जैसे आप अगर किसी को email भेजते हैं तो email के एंड में आप क्या लिखते हैं? थैंक्स एंड रिगार्ड्स, आपका जो भी नेम होता है, आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर देते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन का नेम लिखते हैं और email एड्रेस भी लिख सकते हैं। तो इन सभी को कहा जाता है सिग्नेचर। अगर आप email के सेटिंग में जाके जो भी हमने बताया उन सभी चीज़ को फिक्स कर देते हैं तो जब भी आप email टाइप करना शुरू करते हैं तो वो email के एंड में ऑटोमेटिक रूप से ऐड हो जाता है। To send a received mail to other person you need to dash the message. किसी अदर पर्सन को रिसीव मेल भेजने के लिए, यानी कि अगर आप चाहते हैं जो email आपको रिसीव हुआ है उसी सेम email को थर्ड पार्टी को आप सेंड करना चाहते हैं तो आपको मैसेज को क्या करना होगा? Reply to, forward, reply all, copy. Answer है बी, फॉरवर्ड करेंगे आप। Email messages may be stored on which of the following computers. Email messages को निम्नलिखित में से किस computer पर स्टोर किया जा सकता है? तो दिया गया है senders computer, senders server, recipients server, all of the above. तो राइट आंसर होगा डी, इन सभी कंप्यूटर्स में सेव किया जा सकता है।
What is the use of carbon copy और cc? अब तक हमने पढ़ा कि cc का फुल फॉर्म क्या होता है, bcc का फुल फॉर्म क्या होता है। अब आप बताइए कि इनका इस्तेमाल हम email में किस लिए करते हैं। तो दिया गया है ए, बी, सी और डी। आपको क्या करना है, सभी को रीड करना है, समझना है, फिर राइट आंसर बताना है। हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं B. Recipients are visible to all of the other recipients of the message in cc। यानी कि cc में जितने भी रेसिपेंट्स होते हैं वो उन सभी को देख सकते हैं, विजिबल होते हैं। सपोज आपने एक email लिखा है और आपने cc में टेन लोगों को रखा है, तो वो सभी देख सकते हैं कि आपने इस सेम email को और कितने लोगों को भेजा है। तो ये होता है cc का इस्तेमाल। cc का फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी एंड bcc का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। email के लिए जब आप दूसरों को पब्लिकली रूप से कॉपी करते हैं तो हम cc का इस्तेमाल करते हैं, और जब आप प्राइवेटली किसी काम को करना चाहते हैं तो इसके लिए हम bcc का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि bcc में जितने भी रिसिपेंट्स होते हैं वो एक दूसरे को विजिबल नहीं होते हैं, cc में विजिबल होते हैं। उम्मीद करते हैं अच्छे से क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। What is the difference between cc and bcc when sending an email? अब आपको बताना है कि cc एंड bcc में क्या डिफरेंस होता है जब हम email को सेंड करते हैं। इसमें क्लियरिटी होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप कहीं पे भी जॉब करते हैं तो दिन भर में आपको हंड्रेड प्लस email भी भेजने पड़ते होंगे। तो राइट आंसर क्या होगा, सभी को आप रीड कीजिएगा। आंसर है D, BCC hides all of the recipient email addresses while cc does not. पिछले क्वेश्चन में भी हमने यही देखा था कि bcc क्या करता है, जितने भी रिसीवर होते हैं यानी कि जितने भी email को रिसीव करते हैं उनके email एड्रेस को हाइड कर देता है। एक दूसरे को पता ही नहीं चलता है कि ये email और किसे किसे भेजा गया है, यानी कि प्राइवेट रूप से जाता है। जबकि cc में ऐसा नहीं होता है, cc को पब्लिकली बोल सकते हैं आप क्योंकि cc में देखा जा सकता है।
यही चीज़ यहाँ पे हमने टाइप किया है, आप रीड कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। While working with mail command, which command is used to save mail in a separate file? Mail command के साथ काम करते समय मेल को एक अलग फाइल में सेव करने के लिए किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? तो आंसर होगा A, yes. Instant messaging is a type of email service that allows user to send messages and files to each other in real time. Statement दिया गया है कि इंस्टेंट मैसेजिंग एक टाइप की email सर्विस है जो यूज़र को रियल टाइम में एक दूसरे को मैसेज और फाइल भेजने की अनुमति देता है। ट्रू फॉल्स, तो आंसर क्या होगा? A true. इंस्टेंट मैसेजिंग एक टाइप का ऑनलाइन कम्युनिकेशन है जो यूज़र को अलाउ करता है to exchange messages, files and other media in real time. Inbox area displays a dash in a folder where unread messages are bold. Inbox area एक फोल्डर में क्या डिस्प्ले करता है जहां अनरीड किए गए मैसेजेस बोल्ड होते हैं? तो आंसर है D, list of messages. Inbox area एक फोल्डर में लिस्ट ऑफ मैसेजेस यानी कि मैसेज के लिस्ट को डिस्प्ले करता है जहां अनरीड यानी कि जो email आपने अभी तक ओपन नहीं किया है, रीड नहीं किया है, उसे बोल्ड दिखाता है। Which one of the following is not a search engine? Google, Chrome, Yahoo, Bing. चारों में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो आंसर होगा बी, क्रोम। क्रोम एक सर्च इंजन नहीं है क्योंकि ये एक वेब ब्राउज़र है जो वेब सर्वर पर मौजूद वेब पेजेस से इंफॉर्मेशन रिसीव करने और व्यू करने के लिए सर्च इंजन का इस्तेमाल करता है, लेकिन ये सर्च इंजन नहीं है, ये एक वेब ब्राउज़र है। Once an email has been sent, it is moved from the dash folder to dash folder. एक बार email भेजे जाने के बाद इसे किस फोल्डर से किस फोल्डर में लाया जाता है, या फिर आप कह सकते हैं अपने आप चला जाता है। तो आंसर क्या होगा? ए, आउटबॉक्स से सेंट में।
The dash field is used when you want to send an email to multiple recipients but do not want any of them to know about the other people you have sent them to. वही सेम क्वेश्चन है जो हमने डिस्कस किया है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है किस फील्ड का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आप कई रिसीवर को एक email भेजना चाहते हैं लेकिन नहीं चाहते हैं कि उनमें से किसी को भी आपके द्वारा सेंड किए गए अदर लोगों के बारे में पता चले। तो इसके लिए हम BCC ब्लाइंड कार्बन कॉपी का इस्तेमाल करते हैं जब एक ही email कई लोगों को सेंड करना हो और हम ये नहीं चाहते कि पता चले कि ये सेम email किसे किसे भेजा गया है। Internet is the best example of, internet किसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है? तो आंसर होगा A WAN, wide area network का। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, dash an email message in Outlook means it's converted from readable plain text into scrambled cipher text. Answer होगा बी, इनक्रिप्टिंग। आउटलुक में एक email मैसेज को इनक्रिप्ट करने का मीनिंग है कि इसे रीडेबल प्लेन टेक्स्ट से स्क्रैम्बल सिफर टेक्स्ट में कन्वर्ट किया जाता है। Which of the following is not a feature of internet? बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक internet की विशेषता नहीं है, यानी कि फीचर नहीं है। A flexibility of communication, B accessibility, C high cost, D ease of use. तो आंसर होगा सी हाई कॉस्ट। ये internet का फीचर नहीं है, बाकी जो आप तीन देख रहे हैं ये सभी हैं। The difference between people with access to computers and the internet and those without this access is known as the. Computer और internet तक एक्सेस रखने वाले लोगों और इस एक्सेस से वंचित, यानी कि ऐसे लोग जो है जो इस एक्सेस से वंचित है, यानी कि उन तक computer और internet का पहुंच नहीं है, तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस क्रिएट होता है उसे किस रूप में जाना जाता है। दिया गया है digital divide, internet divide, web divide, cyber divide, all of the above.
तो आंसर होगा ए, डिजिटल डिवाइड कहते हैं। यानी कि एक ग्रुप ऐसा है जिसके पास computer और internet का पहुंच है, एक्सेस है, इस्तेमाल करते हैं, और एक ग्रुप है जो इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करता है। तो दोनों के बीच के डिफरेंस को कहते हैं डिजिटल डिवाइड, यानी कि ये लोग डिजिटली डिवाइड हैं। क्वेश्चन नंबर 55 देखिए, in the field of computers and internet what does W three C stands for. तो डब्ल्यू थ्री का फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, वर्ल्ड वाइड वेब होता है। सी का मीनिंग क्या है ये बताइए। तो आंसर होगा C, world wide web consortium. तो इसी के साथ हमने 55 क्वेश्चन को अब तक डिस्कस कर लिया है। अब आपका होगा मॉक टेस्ट, जिसमें आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इन सभी का आंसर आप खुद से देने की कोशिश करेंगे और वीडियो के एंड में बताएंगे कि आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, which of the following programs is not a search engine. निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्राम सर्च इंजन नहीं है ये बताना है। आंसर होगा A, Opera. Question number 2 देखिए, dash is to add an attachment to email. Email में एक अटैचमेंट ऐड करना इनमें से किसका काम है, किसके थ्रू आप कर सकते हैं। सभी क्वेश्चन का आंसर आप देने के लिए 2 से 3 सेकंड का समय लेंगे। तो राइट आंसर क्या होगा बताइए। आंसर है ए, पेपर क्लिप आइकन। हमने डिस्कस किया है कि email में अटैचमेंट के लिए अगर आप किसी भी फाइल का ऐड करना चाहते हैं तो हम अटैचमेंट का इस्तेमाल करते हैं, और अटैचमेंट जो होता है वो email में पेपर क्लिप आइकन की तरह दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, the internet is a dash. Internet क्या है? Network of networks, website, host, server. Answer है A, network of networks. Internet नेटवर्कों का एक नेटवर्क होता है। In the email address Mackenzie at pic dot arc dot gov, what is the domain name. यहाँ पे आपको एक email एड्रेस दिया गया है, बताना है कि इसमें से डोमेन नेम क्या है? तो हमने डिस्कस किया है कि email में दो पार्ट्स होते हैं, यूज़र नेम और डोमेन नेम। दोनों को सेपरेट किया जाता है एट सिंबल के साथ। तो बताइए डोमेन नेम यहाँ पे क्या है? तो आंसर क्या होगा? उम्मीद करते हैं आप राइट आंसर सोच लिए होंगे, B pic dot arc dot gov, ये है डोमेन नेम। सबसे पहले यूज़र नेम आता है, फिर एट का सिंबल हम लगाते हैं, देन आता है domain name. Read the following statements about email and choose the correct option. Email के बारे में निम्नलिखित स्टेटमेंट रीड करना है और आपको करेक्ट आंसर को चूज करना है। तो पहला दिया गया है the user and the domain name are separated by as the rate और एट सिंबल। सेकेंड है email addresses are case sensitive, और आपको बताना है ए दिया गया है कि दोनों स्टेटमेंट फॉल्स है, बी कहता है पहला ट्रू है दूसरा फॉल्स है, सी पहला फॉल्स है दूसरा ट्रू है, डी पहला ट्रू है और दूसरा भी ट्रू है। तो राइट आंसर क्या होगा? बी, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स है, यानी कि यूज़र नेम और डोमेन नेम को हम एट सिंबल से सेपरेट करते हैं email में, ये हमने पिछले क्वेश्चन में देखा भी है। सेकेंड जो फॉल्स है कि email addresses are case sensitive, तो email एड्रेस जो है ये केस सेंसिटिव नहीं होता है। When we open an internet site we see W W W. What does W W W stand for? जब हम कोई internet साइट ओपन करते हैं तो हमें डब्ल्यू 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 दिखाई देता है। इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसका मीनिंग क्या होता है, ये बताइए। आंसर है B, world wide web. Question number seven देखिए, a collection of related web pages is called. Web pages के कलेक्शन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर है D, website. Question number eight देखिए, the electronic pages seen on the internet are known as. Internet पर देखे जाने वाले इलेक्ट्रॉनिक पेजेस को किस रूप में जाना जाता है? राइट आंसर क्या होगा? C, web pages. Question number nine पे आते हैं, what is the use of BCC? BCC का यूज क्या है? राइट आंसर क्या होगा, पढ़ के बताइए।
आंसर है B, recipients in BCC are invisible to all other recipients of the message. और लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आप बताएंगे कितने क्वेश्चन को आपने सही किया है। While sending an email, which line describes the contents of the message? Email भेजते समय कौन सी लाइन मैसेज की कंटेंट को डिस्क्राइब करती है? To, CC, BCC, subject. Answer है डी, सब्जेक्ट। तो 10 में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है कमेंट में लिख के बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट टॉपिक कौन सा होना चाहिए कमेंट में आप अपना टॉपिक लिखना मत भूलिएगा।